हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं YouTube channel chemistry with car. आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे halogenation of alkane part two. पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि अगर किसी ALKANE का HALOGENATION कराते हैं तो कितने टाइप का प्रोडक्ट बनता है, मतलब एक पार्टिकुलर ALKANE का हाइड्रोजनेशन कराने पे कितना प्रोडक्ट बनेगा, उसमें कितना ऑप्टिकली एक्टिव होगा, कितना ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, कितना उसमें मीजो कंपाउंड बनेगा, कितना डायस्टेरियोमेरिक पेयर बनेगा, कितना इनएंशियोमेरिक पेयर बनेगा। यही सब चीजें हमने पिछले लेक्चर में देखा था। आज के लेक्चर में देखेंगे हम कि जो प्रोडक्ट बनता है उस प्रोडक्ट में कौन मेजर प्रोडक्ट होता है और कौन माइनर प्रोडक्ट होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे आज के लेक्चर में। जरा ध्यान दो, ये हमने कुछ टेबल बनाया है, इसको हम समझाएंगे, बट उसके पहले एक क्वेश्चन से ही शुरू करते हैं। जैसे एक क्वेश्चन हमने लिया, हमने बोला कि सी एच फोर का करा दो क्लोरिनेशन एच न्यू के प्रेजेंस में, सी एच थ्री सी एल हो गया और एच सी एल बन गया, एच सी एल को हमने छोड़ दिया, एक ही प्रोडक्ट बना, एक ही तरह का प्रोडक्ट बनेगा इसमें। अगर हम C H three C H three की बात करें, इसका करा दें क्लोरिनेशन, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, मोनोक्लोरिनेशन कराना है तो एक ही प्रोडक्ट बनेगा। लेकिन वहीं अगर हम ये वाला कंपाउंड ले लें, प्रोपेन ले लें और इसका करा दें क्लोरिनेशन, मोनोक्लोरिनेशन, तो यहां पे दो प्रोडक्ट बन सकता है, दो प्रोडक्ट बन सकता है। अब सवाल है कि यहां पे कौन मेजर होगा, कौन माइनर होगा। इसी तरह से इसका ब्रोमिनेशन भी कराओगे तो दो तरह का प्रोडक्ट बनेगा। सवाल है कौन मेजर कौन माइनर, ठीक है। यहां पे हमने एक टेबल बनाया है, हम सिलेबस से बाहर नहीं निकलना चाहते, अदरवाइज इसका भी एनालिसिस किया जा सकता था, बट हम विद इन सिलेबस बात करना चाह रहे हैं ताकि काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना हो जाए, और ज़रूरत भी नहीं है, जितना ज़रूरत है जेई एडवांस और जेई एडवांस के लिए, NEET के लिए, उतना की ही बात करना समझदारी है। हालांकि फिर भी थोड़ा हम बाहर निकलते हैं, बट चलो ठीक है, आ, बहुत बाहर हम नहीं निकलेंगे। देखो, इसका अगर पूछा जाए कि ये दोनों में कौन मेजर, तो मेजर कौन बनेगा ये दो चीजों पे डिपेंड करता है।
एक तो डिपेंड करता है रिएक्टिविटी पे और एक डिपेंड करता है प्रोबेबिलिटी पे। ये रिएक्टिविटी क्या है, प्रोबेबिलिटी क्या है, ध्यान देना। ये जो इधर हमने लिखा है क्लोरीन ब्रोमीन, आयोडीन को हमने छोड़ दिया और फ्लोरीन को छोड़ दिया क्योंकि फ्लोरीन का रिएक्शन, अ, अनकंट्रोल्ड होता है और आयोडीन का एक्सट्रीमली स्लो होता है, तो उस दोनों का रिएक्शन नहीं कराया जाता, जनरली नहीं पूछा जाता है, तो उसका हमने टेबल नहीं बनाया है। यहां पे हाइड्रोजन लिखा है 3 डिग्री, 2 डिग्री, 1 डिग्री। कहने का मतलब बस इसको देखो, इसको देखो, नीचे वाले को मत देखो कुछ देर के लिए, बस इसको देखो, ये दो कॉलम, ये दो रो को देखो, बस देखो। अगर ये एक कंपाउंड है, ध्यान देना, ये एक कंपाउंड है, तुम जानते हो कि जब HALOGENATION होता है तो पहले फ्री रेडिकल बनता है। अगर यहां वाला हाइड्रोजन निकला तो फ्री रेडिकल ये बनेगा, यहां वाला हाइड्रोजन निकला तो सॉरी, यहां वाला हाइड्रोजन निकला, यहां वाला, यहां वाला, तो फ्री रेडिकल ये बनेगा। और अगर यहां वाला हाइड्रोजन निकला, यहां वाला, तो फ्री रेडिकल बनेगा ये वाला बनेगा। या फिर थोड़ा सा सिंपल कर देते हैं एग्जांपल, इसको मिटा देते हैं, इसको मिटा देते हैं, इतना ही रखते हैं। तब क्या पॉसिबिलिटी है, यहां वाला हाइड्रोजन निकलेगा तो ये फ्री रेडिकल, यहां वाला हाइड्रोजन निकलेगा तो ये फ्री रेडिकल। अब फ्री रेडिकल के थ्रू ही, अ, HALOGENATION होता है। तो अगर हम बात करें कि ये दोनों में कौन ज्यादा स्टेबल, तो इस दोनों में ज्यादा स्टेबल इधर वाला है, ये ज्यादा स्टेबल है क्योंकि ये 3 डिग्री फ्री रेडिकल है और ये 1 डिग्री फ्री रेडिकल है। तो ऐसा लगता है कि जब ये फ्री रेडिकल स्टेबल है तो यही फ्री रेडिकल बनना चाहिए और फिर क्लोरीन या ब्रोमीन जो भी हो यहीं पे जुड़ना चाहिए, ठीक है। बट दूसरा फैक्टर देखो, रिएक्टिविटी फैक्टर, इसी को बोल रहे हैं हम कि रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग ये हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी हैलोजन के टुवर्ड्स कम है और ये हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी हैलोजन के टुवर्ड्स ज्यादा है, क्योंकि यहां ये हाइड्रोजन जब निकलेगा तो फ्री रेडिकल ज्यादा स्टेबल बनता है, ये हाइड्रोजन जब निकलेगा तो फ्री रेडिकल कम स्टेबल बनता है, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग, इसी के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनना चाहिए ऐसा लगता है। लेकिन एक चीज बताओ, कहीं भी रिएक्शन होता है तो कोलिजन के कारण ही होता है। तो मेरे को बताओ, यहां से हाइड्रोजन निकलने का चांसेस ज्यादा है कि यहां से हाइड्रोजन निकलने का चांसेस ज्यादा है। एक चीज बताओ, ये फ्री रेडिकल बनता कैसे है? जब हैलोजन फ्री रेडिकल, जब एक्स एक्स टूटता है और हैलोजन फ्री रेडिकल बनता है, ये हैलोजन फ्री रेडिकल इससे आकर टकराता है, तो बताओ यहां से टकराने का चांसेस ज्यादा है कि यहां, यहां, यहां से टकराने का चांसेस ज्यादा है? देखो ये वाला फ्री रेडिकल बनाने के लिए एक ही हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है, ये वाला फ्री रेडिकल बनाने के लिए यहां का तीन हाइड्रोजन, यहां का तीन हाइड्रोजन, यहां का तीन हाइड्रोजन, नाइन हाइड्रोजन में से कोई भी हाइड्रोजन के साथ ये टकराता है तो यही वाला फ्री रेडिकल बनता है, जबकि एक इस हाइड्रोजन के साथ टकराएगा तो ये वाला फ्री रेडिकल बनेगा। तो अगर कोलिजन को कंसीडर करें कि ज्यादा टकराने का चांसेस तो नौ हाइड्रोजन के साथ है ना, तो उस हिसाब से तो इस हाइड्रोजन, यहां वाला हाइड्रोजन, यहां वाला हाइड्रोजन में से कोई निकलना चाहिए और ये बनना चाहिए। मतलब प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग कोलिजन का प्रोबेबिलिटी को कंसीडर करें तो ये वाला प्रोडक्ट बनना चाहिए, इसके करस्पॉन्डिंग प्रोडक्ट बनना चाहिए। और अगर रिएक्टिविटी को कंसीडर करें, मतलब ये हाइड्रोजन इसके टुवर्ड्स ज्यादा रिएक्टिव है, क्योंकि ये, ये जब ये एक्स, एक्स डॉट यहां से एच डॉट को निकालेगा तो ज्यादा स्टेबल चीज बनेगा, मतलब ये हाइड्रोजन ज्यादा रिएक्टिव है। और यहां वाला जो हाइड्रोजन है, ये सब जो हाइड्रोजन है ये कम रिएक्टिव है, ये कम रिएक्टिव है क्योंकि यहां का फ्री रेडिकल कम स्टेबल बनेगा। ये यहां से एच को नहीं निकालना चाहेगा, ये यहां से एच को निकालना चाहेगा। रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग ये ज्यादा रिएक्टिव, यहां से निकल के फ्री रेडिकल ज्यादा स्टेबल, ये नाइन कम रिएक्टिव, यहां से एच एक्स, यहां से जब एच निकालेगा तो ये फ्री रेडिकल बनेगा, यहां से निकालेगा ये बनेगा, यहां से निकालेगा ये बनेगा। नाइन हाइड्रोजन में से कोई भी निकालेगा तो ये बनेगा, लेकिन ये हाइड्रोजन निकलना ही नहीं चाहेगा क्योंकि यहां का फ्री रेडिकल कम स्टेबल है। लेकिन जरा सोचो, जब इसको कोलिजन का बारी आएगा, क्योंकि कोलिजन से ही प्रोडक्ट बनता है, जब कोलिजन होगा तो ज्यादा प्रोबेबिलिटी किससे कोलिजन का है? वन डिग्री से, जिसका नंबर ज्यादा, नाइन हाइड्रोजन है जो ये प्रोडक्ट बनाने वाला है। तो प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग, प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये प्रोडक्ट बनना चाहिए, और रिएक्टिविटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये प्रोडक्ट बनना चाहिए। अगर हम प्रोबेबिलिटी फैक्टर को देखें तो ये प्रोडक्ट बनना चाहिए, क्योंकि नाइन हाइड्रोजन, नाइन हाइड्रोजन ये प्रोडक्ट बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और रिएक्टिविटी फैक्टर, और इसमें कितना हाइड्रोजन है? एक ही हाइड्रोजन है, एक ही हाइड्रोजन है जो ये प्रोडक्ट बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एक ही हाइड्रोजन है जो ये प्रोडक्ट बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
लेकिन रिएक्टिविटी फैक्टर के अकॉर्डिंग देखें तो कौन बनना चाहिए? प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये, ये बनना चाहिए, रिएक्टिविटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये बनना चाहिए। एक मिनट, इसको थोड़ा और फ्रेश लिख देते हैं। प्रोबेबिलिटी फैक्टर इसमें ये बनाने के लिए कितना हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है? 9 हाइड्रोजन। ये बनाने के लिए कितना हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है? 1 हाइड्रोजन। तो प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये बनना चाहिए, क्योंकि 9 में से टकराएगा तो ये 9 के साथ टकराने का चांस ज्यादा है कि 1 के साथ टकराने का चांस ज्यादा है? इस 9 में से किसी के साथ टकराने का चांस ज्यादा है, इसका मतलब ये यहीं से एच निकलेगा, मतलब प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये बनना चाहिए। बट रिएक्टिविटी फैक्टर देखें, स्टेबल कहां से बन रहा है फ्री रेडिकल, तो ये वाला निकलना चाहिए। तो तुमको क्या लगता है कि रिएक्टिविटी देखना चाहिए या प्रोबेबिलिटी देखना चाहिए? मेरे समझ से दोनों को कंसीडर करना चाहिए, दोनों का कुछ कुछ कंट्रीब्यूशन रहेगा और एक्चुअली में दोनों का कंट्रीब्यूशन रहता भी है। जो ओवरऑल परसेंटेज आता है इसका और इसका एक्सपेरिमेंटल परसेंटेज आता है, एक्सपेरिमेंट से जो निकाला जाता है कि इस क्लोरिनेशन का इसका कितना परसेंट बना और इसका कितना परसेंट बना, उसको, उसका एनालिसिस करने से पता तो यही चलता है कि रिएक्टिविटी फैक्टर का भी कंट्रीब्यूशन होता है और प्रोबेबिलिटी फैक्टर का भी कंट्रीब्यूशन होता है परसेंटेज में। ठीक है, तो अब हम कैसे रिएक्टिविटी फैक्टर और कंट्री रिएक्टिविटी फैक्टर और प्रोबेबिलिटी फैक्टर दोनों को कंसीडर करेंगे? देखो कैसे करेंगे, इसको हम हटाएंगे, लिखना चाहो तो लिख लो या फिर छोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये जो हमने लिखा है 1 डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी अगर 1 है तो 2 डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी 3.8 होगा और 3 डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी 5 होगा क्लोरिनेशन के केस में। और ब्रोमिनेशन के केस में 1 डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी अगर 1 होगा तो 2 डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी 82 होगा और 3 डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी 1600 होगा ब्रोमिनेशन के केस में। ठीक है, ऐसा मत तुम सोचना कि सर ब्रोमिनेशन का भी रेट 1 और क्लोरिनेशन का भी रेट 1, तो ये दोनों बराबर कैसे हो गया? आप तो बोले थे फ्लोरीन का रिएक्टिविटी ज्यादा then chlorine then bromine then iodine, तो क्लोरिनेशन ब्रोमिनेशन तो यहाँ ब-, सेम दिख रहा है। भाई ऐसे मत देखो, ऐसे देखो, ये रेशियो है, ये रेशियो है। फिर तो तुम यही बात कर रहे हो कि हमारा हाइट और एक छोटा बच्चा है, एक छोटा बच्चा है, उसका हाइट और हमारा हाइट, उसका हाइट से हमारा हाइट डबल है, और मेरे इस घर का हाइट बगल वाले बिल्डिंग के हाइट से डबल है।
ध्यान देना, एक छोटा बच्चा है जिसका हाइट से हमारा हाइट डबल है, ठीक है, बगल में एक घर है, उस घर से हमारे घर का हाइट डबल है। इसका मतलब क्या हुआ कि उस बगल वाले घर का हाइट और इस छोटे बच्चे का हाइट बराबर हो गया? नहीं ना हुआ। ये तो रेशियो की बात हो रही है ना, बच्चे का हाइट का डबल हमारा हाइट, बगल वाले घर का हाइट का हमारा घर का हाइट डबल। इसका मतलब क्या, हमारे घर का हाइट हमारा हाइट बराबर, ऐसा थोड़े होता है। इनफैक्ट यहां पे यह बोला जा रहा है कि क्लोरिनेशन अगर वन डिग्री हाइड्रोजन के साथ होता है तो उसका जो भी रिएक्टिविटी होगा एक्स होगा बाय the way, तो टू डिग्री हाइड्रोजन के साथ अगर क्लोरिनेशन कराए तो उसका रिएक्टिविटी थ्री पॉइंट एट एक्स होगा, थ्री डिग्री के साथ फाइव एक्स होगा। ब्रोमिनेशन का रेट वन डिग्री हाइड्रोजन के साथ जितना होगा उसका एट्टी टू टाइम्स होगा टू डिग्री के साथ, और सिक्सटीन हंड्रेड टाइम्स होगा थ्री डिग्री के साथ। समझ आया? एक और डेटा देते हैं, अगर सी एस फोर है और इसका करा दो ब्रोमिनेशन, इसका एच न्यू के प्रेजेंस में इसका जो रेट है अगर वन है, रेट, रेट ऑफ रिएक्शन वन है, तो पता है अगर सी एस फोर का, सॉरी, और ये ब्रोमिनेशन नहीं है, ये क्लोरिनेशन है, ये क्लोरिनेशन है। ये डेटा हमने मार्च से कॉपी किया है, जेरी मार्च से। इसका अगर हम ब्रोमिनेशन करा दें तो, तो इसका रेट तो कम होना चाहिए, होता भी कम है। इसका रेट अगर वन है तो इसका होता है वन बाई, कितना होता है मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है, मैंने नोट किया है, बताता हूं मैं, three seven five, three seven five three zero. सोचो इसका रेट वन तो इसका कितना कम है ब्रोमिनेशन का रेट, है ना। तो इसका रेट जो भी होगा क्लोरिनेशन का, ब्रोमिनेशन का रेट बहुत कम होगा, बट ये रेशियो हम नहीं बता रहे हैं, हम बता रहे हैं इधर रेशियो। ये नहीं कर रहे हैं कि क्लोरिनेशन का वन डिग्री के साथ वन इज टू वन का रेशियो होगा क्लोरिनेशन ब्रोमिनेशन का, हम इधर रिलेशन बता ही नहीं रहे हैं, हम बता रहे हैं इसमें रिलेशन, हम बता रहे हैं इसमें रिलेशन, ठीक है। अब जरा देखो, मतलब वन डिग्री हाइड्रोजन के साथ क्लोरिनेशन का रिएक्टिविटी वन, टू डिग्री हाइड्रोजन के साथ क्लोरिनेशन का रिएक्टिविटी थ्री पॉइंट एट और थ्री डिग्री हाइड्रोजन के साथ क्लोरिनेशन, क्लोरिनेशन का रिएक्टिविटी फाइव, वन डिग्री हाइड्रोजन के साथ ब्रोमिनेशन का रिएक्टि-, ब्रोमीन का रिएक्टिविटी वन, तो टू डिग्री हाइड्रोजन के साथ ब्रोमिनेशन के लिए रिएक्टिविटी eighty two and three degree hydrogen के साथ ब्रोमिनेशन के लिए रिएक्टिविटी सिक्सटीन हंड्रेड। ये रिएक्टिविटी है, रिएक्टिविटी है। अब प्रोबेबिलिटी देखते हैं, जरा ध्यान देना, हम उसको मिटाएंगे क्योंकि हमको जगह नहीं मिल रहा है।
देखो, देखो कितना आसान तरीका है। अगर हम ये कंपाउंड ले लें और इसका करा दें chlorination, C L two H new, क्या बनेगा? एक ये बनेगा और एक बनेगा ये, यही बनेगा ना, दिस प्लस दिस। कौन मेजर होगा? देखो इसको लिख देते हैं ए और इसको लिख देते हैं बी। तो हमको पर्स-, ए का परसेंटेज निकालना है। हम क्या करेंगे, और ये जो डेटा है ना एक्सपेरिमेंट से लाया गया है, परसेंटेज ऑफ ए कैसे निकलेगा देखो। एक्चुअली पता है ये डेटा एक्सपेरिमेंट से लाया गया है और इसके बेसिस पे हम परसेंटेज निकाल रहे हैं। एक्चुअली होता उल्टा है, परसेंटेज जो होता है वो एक्सपेरिमेंट से आता है और उसके अकॉर्डिंग ये डेटा बनाया जाता है, ठीक है। लेकिन हम लोग इंडिया में जानते हैं उल्टा करते हैं अक्सर। तो एक्चुअली ये डेटा हमने एक्सपेरिमेंट से लाया हुआ डेटा लिख दिया और इसके बेसिस पे हम परसेंटेज बताएंगे। जनरली होता क्या है, लैब में एक्सपेरिमेंट से परसेंटेज निकाला जाता है और उससे डेटा निकाला जाता है, ठीक है। अब देखो परसेंटेज ऑफ ए हम लिखेंगे नंबर ऑफ ए कब बना है, वन डिग्री हाइड्रोजन के निकलने के कारण बना है। यहां वाला हाइड्रोजन, यहां वाला हाइड्रोजन, यहां वाला हाइड्रोजन, तीन वन डिग्री हाइड्रोजन, तीन वन डिग्री हाइड्रोजन, इस तीनों में से छहों में से कोई हाइड्रोजन निकलेगा और सीएल आएगा तो ये बनेगा। Number of one degree hydrogen into reactivity, reactivity of one degree, reactivity of, reactivity of one degree hydrogen. दोनों का कंट्रीब्यूशन हो गया। वन डिग्री हाइड्रोजन का probability factor, number, reactivity factor divided by, divided by summation of number of n degree hydrogen into number of, sorry, into probability of, into, uh, sorry, into reactivity, sorry, reactivity, into reactivity of, reactivity of 1 degree, sorry, 1 degree नहीं, 1 degree नहीं, n degree. क्या हो गया यार, थक गया। N degree hydrogen.
नीचे वाला पता है क्या है, देखो क्या है, इसको ऐसे लिख सकते हो, number of 1 degree hydrogen into reactivity, reactivity of 1 degree hydrogen divided by, अच्छा यहां पे 100 छूट गया है, इंटू 100 डिवाइडेड बाई, देखो number of 1 degree hydrogen into reactivity of 1 degree hydrogen, नीचे में लिखो number of 1 degree hydrogen into reactivity of 1 degree hydrogen plus number of 2 degree hydrogen into reactivity of 2 degree hydrogen plus number of 3 degree hydrogen into reactivity of three degree, 3 degree hydrogen. यही ना लिखा हुआ है ये, number of n degree hydrogen into reactivity of n degree hydrogen. N का वैल्यू 1 से लेके 3 तक, एन का वैल्यू 1 से लेके एन तक, मतलब 1 से लेके 3 तक, 3 तक इनफैक्ट, क्योंकि 3 डिग्री तक ही होता है। समझ आया? ये इसी को तुम एक्सप्लेन, आ, थोड़ा लंबा करके लिखोगे तो number of, number of 1 degree hydrogen into reactivity, reactivity short में लिख देते हैं, बट ये रिएक्टिविटी किसका, 1 डिग्री हाइड्रोजन का, plus number of 2 degree hydrogen into reactivity, but ये रिएक्टिविटी किसका, 2 डिग्री हाइड्रोजन का, plus number of 3 degree hydrogen into reactivity, but reactivity किसका, 3 डिग्री हाइड्रोजन का। ठीक है ना, इसी चीज को हमने ऐसे करके लिखा है। अगर 1 degree hydrogen, 2 degree hydrogen, 3 degree hydrogen सब है तो इस केस में कितना है, 1 डिग्री हाइड्रोजन और 2 डिग्री हाइड्रोजन बस है। तो बताओ परसेंटेज ऑफ ए क्या हो जाएगा, percentage of A, percentage of A बताओ क्या लिखे, नंबर ऑफ 1 डिग्री हाइड्रोजन। अच्छा ये तो हो गया परसेंटेज ऑफ ए का फार्मूला, परसेंटेज ऑफ बी क्या हो जाता, यहां 1 डिग्री की जगह 2 डिग्री हो जाता, number of 2 degree hydrogen into reactivity of 2 degree hydrogen divided by, नीचे वाला तो सब वही रहता, 100 भी वही रहता, केवल ऊपर वाला बदलते जाता। नहीं समझे? एक दो एग्जाम्पल से समझते हैं। परसेंटेज ऑफ ए, ए में 1 डिग्री हाइड्रोजन के कारण ये प्रोडक्ट बना है। बताओ नंबर ऑफ 1 डिग्री हाइड्रोजन इसमें कितना है, एक हाइड्रोजन, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह hydrogen. 6 into 1 degree hydrogen का रिएक्टिविटी कितना है, reactivity of 1 degree hydrogen. Chlorination के केस में 1 डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी 1 है, 6 इंटू 1 डिवाइडेड बाई क्या लिखें, reactivity number of 1 degree hydrogen into reactivity, 1 degree hydrogen का रिएक्टिविटी क्या लिखें, 6 इंटू 1 plus number of 2 degree hydrogen into reactivity of 2 degree hydrogen, 1 degree 2 degree hydrogen कितना, दो हाइड्रोजन, ये बीच वाला हाइड्रोजन 2 डिग्री हाइड्रोजन, तो क्या लिख दें, आ, 2 इंटू 2 डिग्री हाइड्रोजन का क्लोरिनेशन का रिएक्टिविटी क्या है, 3.8, 2 into 3.8 into plus number of 3 degree hydrogen है ही नहीं तो मत लिखो, या 0 इंटू कुछ लिखने से क्या फर्क पड़ता है, 3 डिग्री का 5 होता क्लोरिनेशन के केस में 0 इंटू 5 और ऊपर में क्या कर दें 100। देखो ऐसे भी देखो ना, ये परसेंटेज निकाला गया, परसेंटेज कैसे निकाला जाता है, something by total into 100, something by total into 100, वही तो किया गया है। इस दोनों का प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय इस दोनों का प्रोडक्ट, इस दोनों का प्रोडक्ट, इस दोनों प्रोडक्ट का सम टोटल हो गया इंटू 100। यहां पे देखो 100 छूट गया है, इंटू 100, ठीक है। तो ये आ गया परसेंटेज ऑफ ए। अगर हम परसेंटेज ऑफ बी की बात करें, परसेंटेज ऑफ बी की बात करें तो ऑफ कोर्स 100 में से इसको घटा देंगे, परसेंटेज ऑफ बी आ जाएगा। और अगर फॉर्मूला से निकालना चाहें तो नम बी किससे बना है, 2 डिग्री हाइड्रोजन से बना है ना, तो नंबर ऑफ 2 डिग्री हाइड्रोजन कितना है इसमें, 2 है ना, नंबर ऑफ 2 डिग्री हाइड्रोजन 2, इसका मतलब हम लिखेंगे 2 into reactivity of 2 degree hydrogen, reactivity of 2 degree hydrogen in case of chlorination 3.8, तो 2 into 3.8 divided by, divided by तो यही चीज फिर से लिखा जाएगा, नीचे में तो डिनोमिनेटर में तो यही रहेगा ना। अरे किसी क्लासरूम में 25 बॉयज और, अ, 50 गर्ल्स, तो परसेंटेज ऑफ बॉयज क्या होगा, 25 बाई 75, और परसेंटेज ऑफ गर्ल्स क्या होगा, 50 बाई 75, डिनोमिनेटर तो सेम ही है ना, तो डिनोमिनेटर क्या लिख दें, 6 into 1, 6 into 1 plus 2 into 3.8, 2 into 3.8 into 100। बताओ दोनों का वैल्यू अगर निकालेंगे तो दोनों का वैल्यू निकालने पे आएगा 43 एंड 57, ये आएगा 43% और ये आएगा 57%। मतलब ये 43%, ये 43% और ये 57%। मेरे को बताओ दोनों का कंट्रीब्यूशन देखे ना तब ये आया है। मेजर कौन हुआ, ये मेजर हुआ और ये माइनर हुआ। अगर तुमसे पूछा जाए कि केवल रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग बात करें तो ये दोनों में कौन बनना चाहिए था, ये बनना चाहिए था। और अगर केवल प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग बात करें, नंबर ऑफ हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में बात करें, तो ये बनना चाहिए था। इस केस में कौन विनर हुआ, रिएक्टिविटी या प्रोबेबिलिटी? प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग ये बनना चाहिए था, रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग ये बनना चाहिए था। रिएक्टिविटी विनर हो गया इस केस में, नहीं, लेकिन हर केस में रिएक्टिविटी विनर नहीं होगा। अगर हाइड्रोजन का नंबर बढ़ने लगे, जैसे देखो और कुछ एग्जांपल देख लेते हैं तब समझ में आ जाएगा। इसको हम मिटाते हैं, इस टेबल का बार बार जरूरत पड़ेगा तो इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं मिटा के। देखो इधर हम टेबल लिख लेते हैं, वन डिग्री, आ, नहीं three degree, sorry three degree, two degree, one degree, one is to three point eight is to five. Chlorination के केस में, ब्रोमिनेशन के केस में क्या है, सोलह सौ था ये, एटी टू था और ये वन था। ठीक है, देखो अभी हमने क्या निकाला था, इसका कराया था क्लोरिनेशन और ये था और ये बना था, इसका आया था फोर्टी थ्री परसेंट और इसका आया था फिफ्टी सेवन परसेंट। ठीक है, अब जरा देखो अगर इसी का हम कराते हैं ब्रोमिनेशन एंड ब्रोमिनेशन कराते हैं तो बताओ ये बनेगा और दूसरा बनेगा इधर। ठीक है, इसका परसेंटेज अगर हम निकालें, ब्रोमिनेशन का परसेंटेज निकालें तो बताओ क्या होगा, इसका कैसे परसेंटेज निकालेंगे। ये बना है वन डिग्री हाइड्रोजन से, वन डिग्री हाइड्रोजन पे ब्रोमीन आने से लगा है, तो number of one degree hydrogen कितना, number of one degree hydrogen six into reactivity of one degree hydrogen one divided by number of one degree hydrogen into reactivity of one degree hydrogen in case of bromination plus number of two degree hydrogen दो into reactivity of two degree hydrogen eighty two, three degree hydrogen तो है नहीं तो इतने रहने दो, इंटू हंड्रेड। ये इसको ए बोलें और इसको बी बोलें तो परसेंटेज ऑफ ए नहीं, ब्रोमिनेशन के केस में। और परसेंट इसको जब कैलकुलेट करोगे तो हमने जो कैलकुलेट करके रखा है इसको, ये आता है थ्री पॉइंट नहीं, थ्री पॉइंट नहीं, हाँ three point five percent, three point five percent. इसी तरह सब इसका परसेंटेज निकालोगे तो हंड्रेड माइनस दिस कर लो, या इसको लिख सकते हो, इसमें कितना नंबर ऑफ टू डिग्री हाइड्रोजन कितना, परसेंटेज ऑफ बी बोले तो नंबर ऑफ टू डिग्री हाइड्रोजन कितना, टू डिग्री हाइड्रोजन से बनाना तो दो into reactivity eighty two divided by denominator में तो वही सब टर्म रह जाएगा, six into one plus two into eighty two into hundred. Major minor तो तुम इसी को देख के बता सकते हो, यहाँ सिक्स है और यहाँ टू इंटू एटी टू है, तो इस केस में ये मेजर होना चाहिए। ऊपर वाला में भी यही मेजर हुआ था, ये अलग बात है, बट अभी देखते हैं आगे। तो ये आ गया three point five percent, three point five percent, और ये आ गया कितना परसेंट, ये हंड्रेड माइनस थ्री पॉइंट फाइव कर लो तो ये हो जाएगा नाइन्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। एक जरूर इंटरेस्टिंग चीज आया है ब्रोमिनेशन के केस में। अच्छा जरा बताओ, ये तो दोनों का कंट्रीब्यूशन, रिएक्टिविटी और प्रोबेबिलिटी दोनों का कंट्रीब्यूशन देखे तब हुआ। अगर हम केवल रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग बात करें तो ये प्रोडक्ट आंसर होना चाहिए था, मतलब ये होना चाहिए था। अगर हम रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग बात करें, रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग बात करें तो ये प्रोडक्ट होना चाहिए था, ये दोनों होना चाहिए था। और अगर हम प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग बात करें तो ये दोनों प्रोडक्ट होना चाहिए था। होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था? प्रोबेबिलिटी फैक्टर मतलब नंबर ऑफ हाइड्रोजन जिसके कारण वो प्रोडक्ट बन रहा है, तो इसमें ये बनाने के लिए छह हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल था, ये बनाने के लिए छह हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल था, ये बनाने के लिए दो हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल था। प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये दोनों को मेजर होना चाहिए था। और रिएक्टिविटी फैक्टर मतलब स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल, इसके अकॉर्डिंग ये दोनों को मेजर होना चाहिए था। अब जरा रिजल्ट क्या बता रहा है, रिजल्ट के according probably reactivity factor winner है, विनर है ब्रोमिनेशन में। क्लोरिनेशन में भी रिएक्टिविटी फैक्टर विनर है, मेजर वही बना है जो रिएक्टिविटी फैक्टर के अकॉर्डिंग बनना चाहिए था। लेकिन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या हमेशा रिएक्टिविटी विनर रहेगा कि कभी प्रोबेबिलिटी भी विनर होगा, देखते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल हम देख लेते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल, ये है, इसका क्लोरिनेशन करा दो एच न्यू, कौन कौन प्रोडक्ट बनेगा? दो प्रोडक्ट बनेगा, ये बनेगा और ये बनेगा, ये दोनों बनेगा। अब बताओ इसका परसेंटेज कैसे निकालेंगे? नंबर ऑफ वन डिग्री हाइड्रोजन, ये बना है वन डिग्री हाइड्रोजन के कारण, नौ वन डिग्री हाइड्रोजन है, यहां पे तीन, यहां पे तीन, यहां पे तीन, नाइन इंटू वन क्लोरिनेशन के केस में। डिनोमिनेटर जो होगा छोड़ दो, डिनोमिनेटर वाला टर्म लिख ही नहीं रहे हमको, केवल मेजर माइनर कंपेयर करना है, डिनोमिनेटर वाला टर्म लिख ही नहीं रहे, तो केवल ऊपर वाला टर्म को भी कंपेयर कर लेंगे तो मेजर माइनर तो पता चल ही जाएगा ना। नाइन इंटू वन, और इसके लिए क्या लिखें, एक ही हाइड्रोजन है जिसके कारण ये बनने वाला है, तो number of one three degree hydrogen one into three degree hydrogen का रिएक्टिविटी क्लोरिनेशन के केस में कितना है, five, one into five, one nine into one, divided by denominator तो दोनों में सेम होगा। बताओ मेजर कौन होगा, कौन ज्यादा बनेगा, ये ज्यादा बनेगा, ये हुआ मेजर और ये हो गया minor, small M for minor, capital M for major. लेकिन अगर इसी का करा दो ब्रोमिनेशन एच न्यू, अब बताओ तुम चाहो तो परसेंटेज भी निकाल सकते हो, ये पूरा फॉर्मूला लगाओ, मतलब this divided by nine into one plus one into five into hundred, और यहाँ पे one into five divided by one into five into one into five plus nine into one, ऊपर में इंटू हंड्रेड, दोनों का परसेंटेज निकल जाएगा। ब्रोमिनेशन अगर कराएं तो ये किसके कारण बना है, नाइन वन डिग्री हाइड्रोजन के कारण, तो यहां पे क्या लिखें, नाइन इंटू वन है ना, नाइन इंटू वन नहीं, पहले तो हम यहां पे प्रोडक्ट बना दें। प्रोडक्ट क्या बने, बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा ये, और यहां पे प्रोडक्ट बनेगा ये, यही ना। इस ये किसके कारण बना है, वन डिग्री हाइड्रोजन के कारण, नाइन इंटू वन, और ये किसके कारण बना, थ्री डिग्री हाइड्रोजन के कारण। थ्री डिग्री हाइड्रोजन कितना है, वन ही थ्री डिग्री हाइड्रोजन है ना, मतलब one into three degree hydrogen के केस में ब्रोमिनेशन का रिएक्टिविटी क्या होता है, थ्री डिग्री हाइड्रोजन के केस में ब्रोमिनेशन का रिएक्टिविटी सोलह सौ होता है, वन डिग्री के केस में वन तो थ्री डिग्री के केस में सोलह सौ, वन डिग्री के केस में वन तो थ्री डिग्री के केस में सोलह सौ, यहां पे लेना पड़ेगा हमें सोलह सौ। बताओ sixteen hundred into one, one into one into sixteen hundred major या नाइन इंटू वन मेजर, ये माइनर और ये मेजर नहीं। देखो क्लोरिनेशन के केस में यहां पे कौन विनर हुआ, प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी फैक्टर या रिएक्टिविटी फैक्टर? रिएक्टिविटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये बनना चाहिए था, प्रोबेबिलिटी फैक्टर के अकॉर्डिंग ये बनना चाहिए था। प्रोबेबिलिटी फैक्टर विनर हो गया, यहाँ पे देखो रिएक्टिविटी फैक्टर विनर था, यहाँ पे देखो प्रोबेबिलिटी फैक्टर विनर हो गया क्लोरिनेशन में, जबकि ब्रोमिनेशन में यहाँ भी रिएक्टिविटी फैक्टर विनर था और यहाँ भी रिएक्टिविटी फैक्टर ही विनर है। परसेंटेज निकालोगे तो ये ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के आसपास आएगा और ये बहुत कम इसका परसेंटेज आएगा। तुम खुद सोचो ना, नाइन बाई आ जाएगा सोलह सौ नौ इंटू हंड्रेड और ये आ जाएगा सोलह सौ डिवाइडेड बाई सोलह सौ नौ इंटू हंड्रेड, मतलब ये ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के आसपास आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि क्लोरिनेशन के केस में कभी प्रोबेबिलिटी फैक्टर डोमिनेट कर रहा है, कभी रिएक्टिविटी फैक्टर डोमिनेट कर रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है कि क्योंकि, अ, क्लोरिनेशन के केस में जो रिएक्टिविटी का डिफरेंस है बहुत ज्यादा का नहीं है, जबकि ब्रोमिनेशन के केस में रिएक्टिविटी का डिफरेंस बहुत ज्यादा का है। इसका मतलब अगर थ्री डिग्री हाइड्रोजन रहा और ब्रोमिनेशन कराना है तो रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग ही प्रोडक्ट बनेगा। अलार्म बज रहा है, एक मिनट, अलार्म बंद करने दो भाई, अलार्म बंद करने दो बस। हम्म। हाँ देखो, मतलब सोचो टू डिग्री हाइड्रोजन है, टू डिग्री हाइड्रोजन है क्लोरिनेशन के केस में। अगर टू डिग्री हाइड्रोजन का टू डिग्री हाइड्रोजन एक है और वन डिग्री हाइड्रोजन चार हो जाता है, तो देखो फोर इंटू वन और one into three point eight, winner कौन हो गया? प्रोबेबिलिटी फैक्टर विनर हो गया। मतलब चार हाइड्रोजन अगर हो जाए वन डिग्री वाला तो एक टू डिग्री हाइड्रोजन पे भारी पड़ जाएगा। पांच अगर वन डिग्री हाइड्रोजन हो जाए तो फाइव इंटू वन, एक थ्री डिग्री हाइड्रोजन पे भारी पड़ जाएगा। एक थ्री डिग्री हाइड्रोजन पे पांच वन डिग्री हाइड्रोजन भारी पड़ जाएगा। मतलब इस किसी कंपाउंड में क्लोरिनेशन कराना है, उसमें पांच है वन डिग्री हाइड्रोजन और एक है थ्री डिग्री हाइड्रोजन, तो फिर वन डिग्री हाइड्रोजन के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा, प्रोबेबिलिटी फैक्टर डोमिनेट कर जाएगा। पांच वन डिग्री हाइड्रोजन मिलके ये फाइव इंटू वन हो जाएगा, one degree three degree, one three degree hydrogen मिलके three into five into one हो जाएगा। नहीं, sorry sorry, one three degree hydrogen आएगा तो फाइव इंटू वन, और ये छह हो जाए, वन डिग्री हाइड्रोजन छह हो जाए तो सिक्स इंटू वन, छह वन डिग्री हाइड्रोजन मिलके एक थ्री डिग्री हाइड्रोजन पे भारी पड़ेगा। अभी हम बोल रहे थे पांच वन डिग्री हाइड्रोजन मिलके एक थ्री डिग्री हाइड्रोजन पे भारी पड़ेगा, नहीं भारी पड़ेगा, पांच वन डिग्री हाइड्रोजन मिलके एक थ्री डिग्री हाइड्रोजन के बराबर होगा क्लोरिनेशन के केस में। बट पांच वन डिग्री हाइड्रोजन से ज्यादा हो गया अगर हाइड्रोजन का नंबर तो एक थ्री डिग्री हाइड्रोजन पे भारी पड़ जाएगा वो। नहीं, लेकिन ब्रोमिनेशन के केस में 82 1 डिग्री हाइड्रोजन होगा तब एक 2 डिग्री हाइड्रोजन के बराबर होगा। 1601 डिग्री हाइड्रोजन होगा तब एक 3 डिग्री हाइड्रोजन के बराबर होगा। तो ऐसा मॉलिक्यूल तुमको मिलेगा जिसमें 1601 डिग्री हाइड्रोजन हो और एक 3 डिग्री हाइड्रोजन हो, ऐसा नहीं मिलेगा जनरली। ऐसा मॉलिक्यूल मिलेगा जिसमें 82 1 डिग्री, 82, 82 1 डिग्री हाइड्रोजन हो और एक 2 डिग्री हाइड्रोजन हो, ऐसा भी नहीं मिलेगा जनरली। मतलब ऐसा मैनेज वैनेज करके बड़ा सा बनाया जाए तब शायद पॉसिबल है, ऐसे जनरली नहीं मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि ब्रोमिनेशन के केस में हमेशा विनर रिएक्टिविटी फैक्टर ही होगा, क्योंकि एक वन डिग्री हाइड्रो, 82 1 डिग्री हाइड्रोजन रहेगा तब एक 2 डिग्री को के बराबर हो पाएगा, 1601 डिग्री हाइड्रोजन रहेगा तब एक 3 डिग्री हाइड्रोजन के बराबर हो पाएगा। सिंपल कंक्लूजन, अगर क्लोरिनेशन कराना है तो रिएक्टिविटी भी विनर हो सकता है, प्रोबेबिलिटी भी विनर हो सकता है। मतलब फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग भी प्रोडक्ट बन सकता है, या जहां पे हाइड्रोजन का नंबर ज्यादा है, 1 डिग्री में ज्यादा है तो 1 डिग्री के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा, 2 डिग्री में ज्यादा है तो 2 डिग्री के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा, 3 डिग्री में ज्यादा है तो 3 डिग्री के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा। मतलब क्लोरिनेशन में रिएक्टिविटी भी विनर हो सकता है और प्रोबेबिलिटी भी विनर हो सकता है, कोई भी विनर हो सकता है। कैसे पता करेंगे? ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। बट प्रोबेबिलिटी में, बट क्लोरिनेशन में फॉर्मूला यूज करने का जरूरत नहीं है, रिएक्टिविटी ही विनर होगा हमेशा। अगर 3 डिग्री हाइड्रोजन है तो उसी का प्रोडक्ट बनेगा, 2 डिग्री का नहीं बनेगा। अगर 2 डिग्री हाइड्रोजन है तो उसी का प्रोडक्ट बनेगा, 1 डिग्री का नहीं बनेगा। 3 डिग्री और 2 डिग्री है तो 3 डिग्री का ही प्रोडक्ट बनेगा, क्योंकि ढेर सारा 2 डिग्री मिलके भी एक 3 डिग्री के बराबर नहीं हो पाता है, ढेर सारा 1 डिग्री मिलके भी एक 2 डिग्री के बराबर नहीं हो पाता। ढेर सारा मतलब देखो ना, 82 1 डिग्री रहेगा तो एक 2 डिग्री के बराबर हो पाएगा, तो 82 1 डिग्री हाइड्रोजन मॉलिक्यूल में रहेगा तब ना, मॉलिक्यूल तो छोटा छोटा तुमको पूछा जाएगा। समझ आया? अब देखो, हमने कोशिश तो किया समझाने का, पता नहीं समझे या नहीं, एक दो क्वेश्चंस में टेस्ट कर लेते हैं। इसको हटाते हैं। एक स्टेटमेंट दिया जाता है कि जो मोर रिएक्टिव होता है वो लेस सेलेक्टिव होता है, मोर रिएक्टिव होता है वो लेस सेलेक्टिव होता है।
इसका क्या मतलब है समझना, दो मिनट रुक जाओ तब इसका मतलब हम समझाएंगे। एक पहले क्वेश्चंस करो, मेरे को बताओ, अगर इसका हम कराएं, अच्छा ये एग्जांपल हमने किया था, बताओ ये एग्जांपल अगर इसका कराएं ब्रोमिनेशन एच न्यू, बताओ क्या बनाओगे प्रोडक्ट बिना फॉर्मूला का, फॉर्मूला का भी यूज कर सकते हो, बिना फॉर्मूला का। एक चीज बताओ, दो ही तरह का, दो ही प्रोडक्ट तो बन सकता है, एक ये प्रोडक्ट बन सकता है, सॉरी ब्रोमिनेशन करा रहे हैं तो ब्रोमीन ही आएगा, क्लोरीन कैसे आएगा। एक ये बन सकता था और एक बन सकता था ये, यही दो तो बन सकता है, बाकी कहीं लाओगे तो यही दोनों बनेगा। ठीक है, अब तुम बताओ ये बनाने के लिए कितना हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है, तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह, बारह इंटू वन, वन क्यों कर दिए, वन डिग्री हाइड्रोजन है जिसका रिएक्टिविटी वन ब्रोमिनेशन के केस में। थ्री डिग्री हाइड्रोजन कितना है, ये बनाने के लिए कितना हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है, दो हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है, two into eighty two, two degree hydrogen का रिएक्टिविटी एट्टी टू होता है। ठीक है, तो two into eighty two percentage निकालना है, तो twelve into one plus two into eighty two into hundred, और यहां पे क्या करें, यहां भी सेम चीज कॉपी कर देते हैं, twelve into one plus two into eighty two into hundred. Major minor compare करना है तो केवल इसको कंपेयर कर लो क्योंकि बाकी सब चीज सेम है। परसेंटेज देखना है तो पूरा कैलकुलेट करो। तो बताओ कौन भारी पड़ा, ये भारी पड़ा, टू इंटू एटी टू ज्यादा होगा ट्वेल्व इंटू वन से, मतलब मेजर ये हुआ और ये माइनर ये हुआ। कौन भारी पड़ा, रिएक्टिविटी या प्रोबेबिलिटी, ये सब भूल जाओ। अब तुम रिएक्टिविटी प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग बात करो। अगर रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग बात करें तो थ्री डिग्री फ्री रेडिकल ज्यादा स्टेबल होता है तो थ्री डिग्री प्रोडक्ट बनना चाहिए था। और रिएक्टिविटी की बात करें तो प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग बात करें तो हाइड्रोजन का नंबर देख के तो ये नौ बारह हाइड्रोजन है जो ये बनाएगा और दो हाइड्रोजन है जो ये बनाएगा, तो बारह वाला भारी पड़ना चाहिए। प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग ये होना चाहिए था, रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग ये होना चाहिए था। देखो मेजर कौन हुआ, रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग ही जो रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग जो आ रहा था वही मेजर हुआ। इसका मतलब क्या हुआ कि हमेशा ब्रोमिनेशन के केस में रिएक्टिविटी विनर होगा। जो प्रोडक्ट बनेगा, जो प्रोडक्ट बनेगा रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग, रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बनेगा ब्रोमिनेशन में, जबकि जो प्रोडक्ट बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा वो रिएक्टिविटी, रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग भी हो सकता है, प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग भी हो सकता है। किसमें, क्लोरिनेशन में। तो इसमें तुमको चेक करना पड़ेगा, इसमें आराम से रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट बना दो, सही होगा। इसी के सेंस में बोला जाता है, देखो ब्रोमीन ज्यादा रिएक्टिव होता है कि क्लोरीन ज्यादा रिएक्टिव होता है।
Fluorine then chlorine then bromine then iodine, कौन ज्यादा रिएक्टिव हुआ? क्लोरीन ज्यादा रिएक्टिव होता है। जो ज्यादा रिएक्टिव होता है वो कम सेलेक्टिव होता है, ये बोला जाता है, और जो कम रिएक्टिव होता है वो ज्यादा सेलेक्टिव होता है। समझना जरा इसका क्या मतलब है। एक चीज बताओ, क्लास में 50 स्टूडेंट बैठा हुआ है और एक पहलवान को हम लाए। पहलवान नाम का एकदम दुबला पतला मरियल सा आदमी है, कम रिएक्टिव आदमी है। हम इसको बोले बताओ इसमें से किसमें से तुम, किसके साथ तुम फाइटिंग करोगे? ये जो 50 स्टूडेंट्स बैठा है सामने में, उसमें से किसके साथ फाइटिंग करोगे? अभी चूंकि ये पहलवान ये ऐसे ही दुबला पतला आदमी है, उसमें से ढूंढेगा कि कौन कमजोर है, उसके साथ फाइटिंग को तैयार होगा। ये कम रिएक्टिव था, ये जो पहलवान था कमजोर था, कम रिएक्टिव था, ज्यादा सेलेक्टिव हुआ, खोज रहा है किससे झगड़ा करना है, किससे के साथ फाइटिंग करना है, कमजोर ढूंढ रहा है। ब्रोमीन कम रिएक्टिव होता है, इसलिए ये खोजेगा ज्यादा, सॉरी ब्रोमीन कम रिएक्टिव होता है, इसलिए ये ज्यादा सेलेक्टिव होगा। ज्यादा सेलेक्टिव मतलब ये जब बनाएगा जब 3 डिग्री प्रोडक्ट ही बनाएगा, 3 डिग्री नहीं रहेगा तब 2 डिग्री बनाएगा, और 2 डिग्री नहीं रहेगा तब 1 डिग्री बनाएगा, ठीक है। लेकिन क्लोरीन का कहानी देखो, अगर कोई एक पहलवान को लाया, सही में पहलवान है वो, और हमारे क्लास में 50 बच्चे बैठे हुए हैं, पहलवान आया, उसको बोले बताओ किससे तुम झगड़ा करो, वो बोलेगा किसी को लाओ ना, किसी से भी झगड़ा कर लेंगे। उस, वो सेलेक्टिव नहीं है, वो बहुत ज्यादा रिएक्टिव है और वो सेलेक्टिव नहीं है। क्लोरीन रिएक्टिव है, ये सेलेक्टिव नहीं है। ये 1 डिग्री प्रोडक्ट भी बना सकता है, 2 डिग्री भी प्रोडक्ट भी बना सकता है, 3 डिग्री भी प्रोडक्ट बना सकता है। कब किसी केस में 1 डिग्री मेजर हो जाता है, किसी केस में 2 डिग्री, किसी केस में 3 डिग्री मेजर हो जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, जो ज्यादा रिएक्टिव है क्लोरीन वो कम सेलेक्टिव है, जो कम रिएक्टिव है ब्रोमीन वो ज्यादा सेलेक्टिव है। यही मतलब हुआ ना, जो कम रिएक्टिव वो ज्यादा सेलेक्टिव, जो ज्यादा रिएक्टिव वो कम सेलेक्टिव। कई बार ये टर्म यूज किया जाता है, ठीक है, ब्रोमीन और क्लोरीन के लिए। तो लास्ट में क्वेश्चंस कर लेते हैं और उसके बाद क्लास खत्म करेंगे। इसको फटाफट कॉपी करो, HALOGENATION फिनिशिंग पे ही है, इसको फटाफट कॉपी करो, ठीक है। अ, हम इसको मिटाते हैं।
देखो, अगर हम एक कंपाउंड ले लेते हैं, ये इसका हम करा दें अगर क्लोरिनेशन एच न्यू, ठीक है, क्या क्या प्रोडक्ट बनाओगे? एक ये बनाओगे, एक ये बनाओगे, एक ये बनाओगे, एक ये बनाओगे, एक ये बनेगा, सॉरी, एक ये बनेगा और ये हाइड्रोजन और एक ये बनेगा, ये बनेगा एक दो तीन चार पाँच छः, छः बनेगा। यहाँ पे बनेगा एक, यहाँ पे बनेगा तो एक हो जाएगा, यहाँ पे बनेगा तो दो हो जाएगा, ओके। यहाँ पे बनेगा तो एक होगा, यहाँ पे बनेगा तो ये कायरल हो जाएगा दो, हाँ ठीक है, इतना बनेगा। हमने बताया है क्लोरिनेशन जब हमने कराया है तो कौन कौन बनेगा ये हम बताया है। अगर सबका परसेंटेज पूछा जाए, कितना परसेंट ये बनेगा, कितना परसेंट ये बनेगा, कितना परसेंट ये, कितना परसेंट ये, कितना परसेंट ये, कितना परसेंट ए, कैसे बताओगे, कैसे बताएँगे बताओ? ये प्रोडक्ट बनाने के लिए कितना हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है? तीन हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है ना, ये वन डिग्री हाइड्रोजन है, यहां भी तीन वन डिग्री हाइड्रोजन है, यहां भी तीन वन डिग्री हाइड्रोजन, बट ये सब वन डिग्री हाइड्रोजन से कोई और प्रोडक्ट बनेगा, इस वन डिग्री हाइड्रोजन से ये प्रोडक्ट बनेगा, इस और ये यहां का वन डिग्री हाइड्रोजन, कितना वन डिग्री हाइड्रोजन है जो ये प्रोडक्ट बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है? तीन। तो इसका परसेंटेज कैसे निकलेगा? Three into number of hydrogen responsible for this product into reactivity of one degree hydrogen, तो three into one divided by ठीक है, या फिर देखो हम परसेंटेज नहीं पूछते हैं, हम बस मेजर माइनर पूछते हैं। तो देखो क्या करेंगे, थ्री इंटू वन करेंगे यहां पे, और डिनोमिनेटर में तो जो कुछ रहेगा वो रहेगा ही। यहां का, यहां का, यहां का, यहां का, सबका डिनोमिनेटर तो एक ही होगा, न्यूमरेटर बदलेगा केवल। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए ये बनाने के लिए कितना हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है, यहां का दो हाइड्रोजन रिस्पॉन्सिबल है, दो हाइड्रोजन के करस्पॉन्डिंग ही ये प्रोडक्ट बनेगा, और ये प्रोडक्ट ये दोनों यहीं के दो हाइड्रोजन के करस्पॉन्डिंग बनेगा। ये दोनों इनएंशियोमेरिक पेयर है, मतलब जितना ये बनेगा उतना ही ये बनेगा। तो मेरे को बताओ यहां पे टू डिग्री हाइड्रोजन, टू डिग्री हाइड्रोजन, कितना टू डिग्री हाइड्रोजन, दो, तो दो हो गया। टू इंटू टू डिग्री हाइड्रोजन का थ्री पॉइंट एट होता है reactivity, divided by denominator into hundred, यही करोगे तो ये परसेंटेज होगा ये दोनों को मिला के, क्योंकि यहां के दोनों हाइड्रोजन के वजह से ये और ये दोनों बना है, तो इसका परसेंटेज क्या हो जाएगा, दिस डिवाइडेड बाई टू, मतलब this divided by denominator term into hundred divided by two, नहीं मतलब ये जो है ये दोनों को रिप्रेजेंट करेगा, इनफैक्ट आधा कर देंगे तो एक को रिप्रेजेंट करेगा। इसके लिए क्या लिखोगे, थ्री डिग्री हाइड्रोजन का नंबर एक, तो one into three degree hydrogen का रिएक्टिविटी क्लोरिनेशन के सेंस में कितना, five, one into five divided divided by denominator into hundred. Percentage निकालेंगे तो हम परसेंटेज नहीं केवल मेजर माइनर देख रहे हैं, तो न्यूमरेटर टर्म देख लेंगे, उसी से पता चल जाएगा। इसके लिए क्या लिखेंगे, तीन हाइड्रोजन यहां का, तीन हाइड्रोजन यहां का, छह हाइड्रोजन में से कोई भी हाइड्रोजन निकल के क्लोरीन आएगा तब यही दोनों बनेगा, मतलब छह hydrogen into one degree hydrogen है तो रिएक्टिविटी वन, ये न्यूमरेटर टर्म हुआ, डिनोमिनेटर टर्म तो सबका बराबर होगा, और ये रिप्रेजेंट करेगा ये दोनों को। इसका मतलब देखो स्ट्रक्चरल आइसोमर्स की बात किया जाए तो ये एक स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, ये दूसरा स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, ये तीसरा स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, ये चौथा स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, चार ही स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बन रहा है। कौन कौन बन रहा है, एक बन रहा है ये स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, एक बन रहा है ये स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, एक ये बन रहा है और एक स्ट्रक्चरल आइसोमर्स ये बन रहा है, चार ही बन रहा है। लास्ट वाला और इसमें, इसमें डीएल पेयर बन रहा है और इसमें डीएल पेयर बन रहा है। और स्ट्रक्चरल तो चार ही है ना, स्टेरियो बोलेंगे तब ना छह हो जाएगा। तो इसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, three into one, three into one. इसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, two into three point eight, two into three point eight.
इसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? One into five, one into five, और इसको six into one, six into one. बताओ इसमें अगर इसको ए बोलें और इसको बी बोलें, इसको सी बोलें और इसको डी बोलें, तो मेजर कौन, परसेंटेज किसका ज्यादा, परसेंटेज सबसे ज्यादा किसका प्रोडक्ट में? बी का three point eight into two, B का परसेंटेज सबसे ज्यादा, देन बी के बाद कौन, six into one, D, D के बाद कौन, सी, और सी के बाद कौन, ए। ठीक है, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स में परसेंटेज पूछा जाए, परसेंटेज का ऑर्डर तो ये होगा, बट अगर स्टीरियो आइसोमर्स में परसेंटेज का ऑर्डर पूछा जाए, सबको अलग अलग करके बात किया जाए, इस दोनों को अलग करके बात किया जाए, इस दोनों को अलग करके बात किया जाए, तो यहाँ परसेंटेज इसको क्या कर देंगे, three point eight into two by two कर देंगे, six into one by two कर देंगे, टू से डिवाइड कर देंगे और उसके बाद ऑर्डर लिखेंगे। तो जनरली स्ट्रक्चरल आइसोमर्स का ही ऑर्डर पूछा, पूछता है, कौन स्ट्रक्चरल आइसोमर्स ज्यादा बनेगा कौन कम बनेगा। स्टीरियो इंक्लूड किया जाएगा तो इसको ये इसको दो कंपाउंड में ब्रेक कर दोगे ना, एक डेक्स्ट्रो एक लीवो, और एक थ्री पॉइंट एट हो जाएगा, दूसरा भी थ्री पॉइंट एट हो जाएगा, दो से डिवाइड कर दोगे ना, ये, ये भी दो कंपाउंड में स्प्लिट कर दोगे इसको, एक थ्री और एक थ्री, और उसके बाद देख लोगे तो उस केस में ये इसको दो कंपाउंड बना दोगे, एक को थ्री पॉइंट एट दोगे, एक को थ्री पॉइंट एट दोगे, इसको दो कंपाउंड बना दोगे, एक को थ्री दोगे, एक को थ्री दोगे, तो मेजर उस केस में सी हो जाएगा। सी के बाद यहाँ जो दो बनेगा दोनों इक्वल अमाउंट में बनेगा, वो हो जाएगा। उसके बाद, उसके बाद आ, ये यहाँ जो दो बनेगा और ये सेम बन जाएगा, यही ना। तो जनरली इसमें पूछा जाएगा स्ट्रक्चर आइसोमर्स कौन ज्यादा बनेगा कौन कम बनेगा। समझ में आया ये सब कुछ क्या हम बता रहे हैं? इसमें इनफैक्ट हम परसेंटेज निकालना शुरू किए थे, लेकिन बाद में फिर परसेंटेज निकालना छोड़ दिए, केवल न्यूमरेटर का टर्म ले लिए, क्योंकि उसी से तो पता चल जाएगा ना कौन मेजर कौन माइनर। परसेंटेज निकालना है तो निकालो, परसेंटेज कैसे करोगे? This divided by this plus this plus this plus this, denominator में डाल दो, इंटू हंड्रेड, इसका परसेंटेज क्या निकलेगा? This divided by this plus this plus this plus this into hundred, इसका परसेंटेज निकालेंगे, this divided by into hundred. समझ रहे हो? चलो, तो इस तरह से निकालते हैं कौन मेजर कौन माइनर। फिर भी हम बात करते हैं, ये जो क्वेश्चन है पूछा जाने का चांसेस कम है। क्यों कम है? ये जो टेबल बनाया गया है ना, एक पार्टिकुलर कंडीशन में, एक पार्टिकुलर टेम्परेचर पे बनाया गया है, एक पार्टिकुलर सबस्ट्रेट के रेफरेंस में बनाया गया है। हर हाइड्रोकार्बन, जैसे थ्री डिग्री इसमें बोल दिया गया कि वन डिग्री वन डिग्री हाइड्रोजन का रिएक्टिविटी अगर बना है तो टू डिग्री हाइड्रोजन का थ्री पॉइंट एट होगा। बट ये किसी केस में थ्री पॉइंट एट होता है, किसी हाइड्रोकार्बन के केस में थ्री पॉइंट एट होता है, किसी हाइड्रोकार्बन के केस में थ्री पॉइंट नाइन होता है, और किसी हाइड्रोकार्बन के केस में थ्री पॉइंट सेवन भी होता है। तो किसी बुक में ये इससे अलग भी हो सकता है।
तो सबका इन जनरल एक एवरेज, एक बीच वाला वैल्यू ले लिया गया है और कुछ नहीं। जैसे 1 डिग्री ब्रोमिनेशन का रेट अगर 1 है तो 2 डिग्री का रेट 82 किसी कंपाउंड में हो सकता है। किसी कंपाउंड में जैसे देखो ये कंपाउंड है, इसमें 1 डिग्री हाइड्रोजन का ब्रोमिनेशन का जो रेट होगा, 2 डिग्री का, का हाइड्रोजन का जो ब्रोमिनेशन का रेट होगा, हो सकता है वन इज टू एटी टू हो। लेकिन अगर कोई दूसरा कंपाउंड ले लें, कोई दूसरा कंपाउंड ले लें इसमें, तो यहाँ पे 1 डिग्री हाइड्रोजन ये और 2 डिग्री हाइड्रोजन ये है, ये है, ये है, ये है, और ये 1 डिग्री हाइड्रोजन है, 1 डिग्री हाइड्रोजन है, 1 डिग्री हाइड्रोजन है, 1 डिग्री हाइड्रोजन है, 1 डिग्री हाइड्रोजन है। तो इस केस में ऐसा हो सकता है कि 1 डिग्री हाइड्रोजन का रेट 1 लिया जाए तो 2 डिग्री हाइड्रोजन का ब्रोमिनेशन का रेट 82 ना आके 85 आ जाए, ऐसा हो सकता है। तो ये अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है, किसी बुक में ये 85 लिखा रह सकता है, 87 लिखा रह सकता है, ये 1602 लिखा रह सकता है, ये 3.7 लिखा रह सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये 3.7 की जगह यहाँ पे 3.7 हो जाए और ये 1 हो जाए, ऐसा नहीं है। थोड़ा बहुत वेरी करेगा। एल जी वार्डे पढ़ोगे तो इससे थोड़ा अलग होगा, मॉरिसन बॉयड पढ़ोगे तो मोस्ट प्रोबेबली यही वाला होगा मॉरिसन बॉयड में, किसी और बुक में पढ़ोगे तो थोड़ा वेरी कर सकता है। इसलिए हमें लगता है कि इस पे क्वेश्चन पूछा जाने का चांसेस कम है क्योंकि वेरी करता है डेटा। लेकिन एक और चीज है, ये थोड़ा सा वेरी कर जाने से परसेंटेज, परसेंटेज एग्जैक्ट निकलवाएगा तब ना वो वैल्यू चेंज होगा। मेजर माइनर में कहां फर्क पड़ेगा, इसको 82 के जगह पे 80 कर दो, क्या फर्क पड़ेगा, मेजर जो था वही रहेगा मेजर, नहीं परसेंटेज थोड़ा बहुत चेंज कर जाएगा, उससे कितना फर्क पड़ेगा। ठीक है, तो ये था halogenation of alkane. Halogenation of alkane में हमने क्या पढ़ा उसको एक बार रिकॉल कर लेते हैं। HALOGENATION में हमने पढ़ा कि जब HALOGENATION कराते हैं, मोनो HALOGENATION कराना होता है तो हैलोजन रखते हैं हम लिमिटेड अमाउंट में और ALKANE रखते हैं एक्सेस अमाउंट में। पहला पॉइंट ये याद रखना। फ्लोरीन का रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा होता है, then chlorine, then bromine, then iodine. Iodine का रिएक्टिविटी बहुत कम होता है, रिवर्सिबल रिएक्शन होता है और रिवर्सिबल रिएक्शन होता है और जो प्रोडक्ट होता है उसका यील्ड बहुत कम होता है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बहुत छोटा होता है। इसलिए आयोडीनेशन के केस में जब आयोडीनेशन कराना होता है तो कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लेते हैं, जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो एच आई बनता है उसको ऑक्सीडाइज कर देता है, ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट आगे बढ़ जाता है। और फ्लोरिनेशन इसलिए नहीं कराते क्योंकि ये अनकंट्रोल्ड रिएक्शन देता है। क्लोरिनेशन एंड ब्रोमिनेशन के केस में हमने देखा कितना प्रोडक्ट बनेगा। जब नंबर ऑफ प्रोडक्ट पूछा जाए उसमें मेजर माइनर नहीं देखना है, बस प्रोडक्ट का नंबर बताना है।
और दूसरा, आज के अभी के लेक्चर में हमने देखा कि मेजर कौन बनेगा और माइनर कौन बनेगा। इन पूरी कहानी में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है नंबर ऑफ प्रोडक्ट कितना बनेगा एडवांस पॉइंट ऑफ व्यू से। NEET और मेन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो वो तो इतना ही पूछेगा कौन सा स्टेप इनिशिएशन स्टेप है, कौन सा स्टेप टर्मिनेशन स्टेप है, कौन सा स्टेप प्रोपागेशन स्टेप है, ठीक है। तो और हाँ, फोटोन का बहुत लिमिटेड, बहुत कम अमाउंट ही कंटेनर के सारे रिएक्टेंट को हैलोजिनेट करा देने के लिए सफिशिएंट होगा, ठीक है। तो ये था मोर और लेस आई थिंक सारा HALOGENATION. इसमें हमने क्या नहीं बात किया है, हमने बात नहीं किया है कि ये टेबल कहां से आया। हमें नहीं लगता जरूरी कि ये टेबल कहां से आया, ये आ, पढ़ाना जरूरी है ऐसा हमें नहीं लगता। लेकिन अगर फिर भी तुम पढ़ना चाहते हो तो तुम मॉरिसन बॉयड पढ़ सकते हो, एलजी वाडे पढ़ोगे, उसमें ये टेबल तो नहीं दिया बट इससे मिलता जुलता चीज दिया है। एलजी वाडे पढ़ सकते हो, मॉरिसन बॉयड पढ़ सकते हो। मॉरिसन बॉयड में तो हमें लगता है एग्जैक्ट टेबल ही मिल जाएगा, मेरे को एकदम से याद नहीं है लेकिन हमको लगता है कि हमने वहीं से कॉपी किया है। तो तुम चाहो तो कोई भी एक स्टैंडर्ड टेक्स्ट पढ़ो, उसमें डेटा वगैरह दिया रहेगा, बॉन्ड टूट रहा है तो उसका एनर्जी क्या है नहीं है, उससे चीजें रिलेट करके बहुत कुछ निकाला जाता है। तो तुम चाहो तो कोई टेक्स्ट बुक में पढ़ सकते हो, अदरवाइज टाइम नहीं है तो पढ़ने का जरूरत नहीं है, जितना पढ़ाया है क्वेश्चंस उतना से ही रहेगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है, थैंक यू।